नमस्कार आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग बिहार_पुलिस के लिए डेली बेसिस पे ज्ञान बिंदु GS Academy माननीय रौशन आनंद सर के नोट्स के माध्यम से हम लोग कंप्लीट तैयारी करते हैं एमसीक्यू प्रश्नों को। और ध्यान रखिए, हम लोग जो भी ऑफलाइन क्लास में टेस्ट होता है, सर जो भी टेस्ट करवाते हैं उन सारे टेस्ट के प्रश्नों को भी हम लोग सॉल्व करते हैं। और आप लोग ध्यान दीजिए, जो सर बिहार_पुलिस स्पेशल के लिए जो विविध का नोट जारी किए हैं, यानी कि आपके सामने एक समस्या रहता है कि स्टैटिक जीके में बहुत कुछ पढ़ना होता है, ठीक है, और स्टैटिक जीके के कंप्लीट तैयारी कैसे करें ताकि आपका एक भी प्रश्न एग्जाम में न छूटे, तो वही समस्या के निदान किए हैं सर, यानी कि समस्या से छुटकारा पाने के लिए उसी समस्या को ध्यान में रखते हुए सर बिहार_पुलिस स्पेशल के लिए एक विविध का नोट तैयार किए हुए हैं। और आपको बता दूं कि अगर आप इस विविध के प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो आपके एग्जाम में जो भी विविध से प्रश्न पूछे जाएंगे इस नोट्स से ही रहेगा। मैं 99% आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं, बता सकता हूं, ठीक है। तो देखिए, हम लोग इस सेशन के माध्यम से सारे प्रश्नों को सॉल्व तो करेंगे ही, लेकिन आप लोग ध्यान रखिए, हम लोग पिछले सेशन में यानी कि 160 प्रश्नों को सॉल्व किए थे, यानी कि सर टोटल 329 प्रश्न इस नोट्स में डाले हुए हैं। और हम लोग पिछले सेशन यानी कि पहले सेशन में 160 प्रश्नों को सॉल्व कर लिए हैं और आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग 160 के आगे के प्रश्नों को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो आप लोग इस सेशन को अटेम्प्ट कीजिए, सारे प्रश्नों को सॉल्व कीजिए, ठीक है, जिससे आपका एक भी प्रश्न जब एग्जाम में स्टैटिक जीके से पूछे जाए तो आपको इसी नोट्स से मिल जाए। नोट्स से तभी मिलेगा जब आपको प्रश्न याद होगा, और प्रश्न याद कैसे होगा उसके लिए आपको बार-बार रिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं, प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। उसी समस्या को ध्यान में रखते हुए सर बिहार_पुलिस स्पेशल के लिए एक विविध का नोट तैयार किए हुए हैं। और आपको बता दूं कि अगर आप इस विविध के प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो आपके एग्जाम में जो भी विविध से प्रश्न पूछे जाएंगे इस नोट्स से ही रहेगा। मैं 99% आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं, बता सकता हूं, ठीक है। तो देखिए, हम लोग इस सेशन के माध्यम से सारे प्रश्नों को सॉल्व तो करेंगे ही, लेकिन आप लोग ध्यान रखिए, हम लोग पिछले सेशन में यानी कि 160 प्रश्नों को सॉल्व किए थे, यानी कि सर टोटल 329 प्रश्न इस नोट्स में डाले हुए हैं। और हम लोग पिछले सेशन यानी कि पहले सेशन में 160 प्रश्नों को सॉल्व कर लिए हैं और आज के इस सेशन के माध्यम से हम लोग 160 के आगे के प्रश्नों को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो आप लोग इस सेशन को अटेम्प्ट कीजिए, सारे प्रश्नों को सॉल्व कीजिए, ठीक है, जिससे आपका एक भी प्रश्न जब एग्जाम में स्टैटिक जीके से पूछे जाए तो आपको इसी नोट्स से मिल जाए। नोट्स से तभी मिलेगा जब आपको प्रश्न याद होगा, और प्रश्न याद कैसे होगा उसके लिए आपको बार-बार रिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं, प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। चलिए, तो आप जानते हैं कि हम लोग पिछले सेशन में 160 तक प्रश्नों को सॉल्व किए थे, इससे आगे अब हम लोग बढ़ते हैं। देख लीजिए 161 नंबर जो प्रश्न आपके सामने है, कह रहा है निम्नलिखित में विश्व व्यापार संगठन के बारे में सत्य नहीं है, यानी कि कौन जो है विश्व व्यापार संगठन के बारे में सत्य नहीं है, आप सभी को बताना है। तो जब आप ऑप्शन पढ़िएगा तो पहला ऑप्शन है विश्व व्यापार संगठन एक अस्थायी संगठन है, बिल्कुल सही कथन है, यानी कि विश्व व्यापार संगठन क्या है, एक अस्थायी संगठन है, ठीक है। ध्यान रखिए, गेट के उरुग्वे दौर ने विश्व व्यापार संगठन को जन्म दिया, बिल्कुल यह भी कथन क्या है, सही है, यानी कि ए और बी दोनों कथन सही है। तीसरा कथन को पढ़िए, मंत्री परिषद विश्व व्यापार संगठन की नीति बनाने वाला सर्वोच्च संस्था है, यानी कि जो विश्व व्यापार संगठन का नीति बनाता है वह कौन बनाता है, मंत्री परिषद बनाता है, यह भी सही है। ए भी ऑप्शन सही है, बी भी ऑप्शन सही है। जब आप लोग डी ऑप्शन को पढ़िएगा तो डी ऑप्शन क्या है, गलत है, यानी कि डब्ल्यू टी ओ को आधिकारिक तौर पर 1 जनवरी 1991 को क्या हुआ, यानी कि गठित किया गया, यह बिल्कुल गलत जवाब है, क्योंकि डब्ल्यू टी ओ का जो अगर गठन का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा 1 जनवरी, ठीक है, 1 जनवरी उन्नीस सौ कितना पचानवे को हुआ था, उन्नीस सौ का हुआ पंचानवे हुआ था, ठीक है। यानी कि डब्ल्यू टी ओ को आधिकारिक रूप से कब गठित किया गया, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर यही बात कर लिया जाए कि डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है, डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर क्या है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा जेनेवा का कहाँ है, स्विट्जरलैंड है, क्या है, स्विट्जरलैंड है, आप लोग ध्यान रखिएगा। यानी कि पूछ लिया जाता है आपसे प्रश्न डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा जेनेवा के स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो चलिए आपके इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आप लोग ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न आपका एक सौ बासठ नंबर है, वर्तमान में विश्व व्यापार संगठन में कितने सदस्य देश है, यानी कि कुल सदस्य देशों की संख्या बताना है। तो देखिए आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक सौ चौंसठ देश आप लोग ध्यान। आपसे प्रश्न पूछा गया है एक सौ तिरसठ नंबर, शब्द इनर सिक्स किससे संबंधित है? शब्द इनर सिक्स के बारे में बताना है कि किससे संबंधित है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा एक सौ तिरसठ नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी को आप लोग ध्यान रखिएगा, यूरोपीय समुदाय से संबंधित जो शब्द है जिसका नाम क्या है, इनर सिक्स, ठीक है। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो आप लोग डी ध्यान रखिएगा, ठीक है। वहीं पे अगर बात कर लिया जाए इस सार्क का, तो सार्क से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको ध्यान रखना है।
सार्क का स्थापना आपसे पूछ लिया जाता है, ध्यान रखिएगा 8 दिसंबर को हुआ था, 8 दिसंबर 1900 आप लोग ध्यान रखिएगा पचासी, उन्नीस सौ पचासी आप लोग ध्यान रखिएगा बांग्लादेश के ढाका में हुआ था सार्क का यानी कि स्थापना, ठीक है। यहीं पे पूछा जाता है इसका मुख्यालय कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा नेमा-, नेपाल के काठमांडू आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि सार्क का मुख्यालय कहाँ है, हेडक्वार्टर आपसे पूछा जाए तो नेपाल के काठमांडू ध्यान रखिएगा। स्थापना पूछा जाए 8 दिसंबर 1985 कहाँ, ढाका जो किस देश में पड़ता है तो बांग्लादेश आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहीं पर अगर बात कर लिया जाए आसियान का तो आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि इसकी जो स्थापना हुआ था 8 अगस्त, ध्यान रखिएगा 8 अगस्त को हुआ था, ठीक है, 8 अगस्त को हुआ था 1900, आप लोग डेट भी ध्यान रखिएगा 1967 को हुआ था, ठीक है। कहाँ हुआ था तो बैंकॉक थाईलैंड आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछ लिया जाए तो जकार्ता ध्यान रखिएगा, ठीक है, जकार्ता आप लोग ध्यान रखिएगा जो कहाँ पड़ता है तो आप लोग याद रखिएगा इंडोनेशिया में पड़ता है, ठीक है। लेकिन आपसे प्रश्न पूछा गया है इनर से किससे संबंधित है तो ऑप्शन नंबर डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका एक सौ चौंसठ नंबर, यूरोपीय संघ के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए सही नहीं कथन पूछा गया है, आपको बताना है। देखिए अगर बात कर लिया जाए यूरोपीय संघ के बारे में सही कथन नहीं है कौन, तो ध्यान रखिएगा जब आप इसके ऑप्शन को पढ़िएगा तो आपके पास ऑप्शन का आंसर जो निकल करके आएगा, ध्यान दीजिएगा यूरोपीय संघ के सभी सदस्य देश अपनी राज्य की मुद्रा के रूप में यूरो का प्रयोग करते हैं। नहीं, देखिए यहाँ पर राज्य का मतलब क्या हुआ, देश से है। कि अब भारत का रुपया है तो हर देश का रुपया थोड़े है, नहीं है। तो यही कथन आपसे क्या गलत पूछ लिया गया है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। देखिए कौन सही नहीं है, सही अगर बात कर लिया जाए जर्मनी यूरोपीय संघ का संस्थान सदस्य है, बिल्कुल सही है, इसका यानी कि सदस्य है जर्मनी, ठीक है। बी ऑप्शन को देखिए, क्रोएशिया यूरोपीय संघ का नवीनतम सदस्य है, यह भी सही है, ठीक है। वही अगर सी वाला ऑप्शन को देखिएगा तो यूरोपीय संघ के सभी सदस्य में माल्टा का क्षेत्रफल सबसे छोटा है, माल्टा का क्षेत्रफल क्या है, सबसे छोटा है, यह भी बात क्या है, सही है। नहीं पूछा गया है, आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है एक सौ पैंसठ नंबर, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ है। देखिए यूरोपीय संघ का अगर मुख्यालय आपसे पूछ लिया गया है तो आप लोग ध्यान रखिएगा बेल्जियम देश पड़ता है और बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में इसका क्या है, मुख्य मुख्यालय है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन आप देखिएगा तो ब्रुसेल्स नहीं दिया गया है, लेकिन बेल्जियम देश का नाम आप लोग देख लीजिए दिया गया है। तो एक सौ के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा यानी कि ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका एक सौ छियासठ नंबर है, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय कहाँ है? देखिए यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा एक सौ छियासठ नंबर प्रश्न में थोड़ा सा एरर है, मैं आपको ठीक करूंगा, लेकिन सबसे पहले आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा एक जनवरी, ठीक है, एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को यूरोप के इनर सिक्स कहे जाने वाले जो छः देश थे, France, Germany, Italy, Belgium, Netherland और लग्जमबर्ग, आप लोग ध्यान रखिएगा पहले इसे किस नाम से जाना जाता था, तो ध्यान रखिएगा यूरोपीय आर्थिक समुदाय के नाम से जाना जाता था, ठीक है। लेकिन बाद में इसका नाम बदल करके आप लोग ध्यान रखिएगा यूरोपीय संघ किया गया। क्या किया गया? यूरोपीय संघ किया गया। और इसका मुख्यालय आप लोग ध्यान रखिएगा, मुख्यालय आपके एग्जाम में पूछा जाता है और आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि इसका मुख्यालय जो था ध्यान रखिएगा यानी कि ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम। लेकिन कहीं प्रश्न के चारों ऑप्शन गलत है, आप लोग ध्यान रखिएगा। यूरोपीय आर्थिक समुदाय यानी कि यूरोपीय संघ का मुख्यालय आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा बेल्जियम के ब्रुसेल्स, आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका एक सौ सड़सठ नंबर, नाटो की स्थापना कब हुई थी? देखिए नाटो की स्थापना आपसे पूछ लिया गया है, ध्यान रखिएगा नाटो की स्थापना का अगर बात कर लिया जाए तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, यानी कि 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास, 4 अप्रैल हम यहाँ पर लिख दी देते हैं, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा। और नाटो का यानी कि पूर्ण रूप होता क्या है, ठीक है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा आप लोग the North Atlantic Treaty Organization, ठीक है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। और देखिए ये इसका मुख्यालय आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा मुख्यालय नहीं, यहाँ पर स्थापना पूछा गया है, ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि एक सौ सड़सठ के लिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास। और इसका मुख्यालय से आपके प्रश्न आता है एग्जाम में, ठीक है, और इसे ही हिंदी में उत्तरी अटलांटिक गठबंधन कहा जाता है और इसका मुख्यालय है यानी कि ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम में है। कहाँ है? ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर एक सौ सड़सठ अड़सठ नंबर, छः जनवरी उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस को कौन सा देश नाटो का तीसवा सदस्य बना? देखिए तीसवा सदस्य बना आपको बताना है। तो देखिए अगर तीसवा सदस्य का बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी, यानी कि मेसिडोनिया बना था। कौन बना था? मेसिडोनिया का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है एक सौ उनहत्तर नंबर, नाटो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? देखिए जितना भी आपके इस नाटो से प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं जिस जिस लैंग्वेज में, लैंग्वेज में पूरा सजाया गया है ऑप्शन के साथ, आप सभी को बताना है। देखिए अगर एक सौ उनहत्तर नंबर प्रश्न के लिए आपका सही जवाब का बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी आएगा, रक्षा संधि। क्या आएगा? रक्षा संधि। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला जो आपका देख लीजिए यहाँ पर, यानी कि अगला जो आपका प्रश्न है 170 नंबर प्रश्न है, एशियाई विश्व बैंक की स्थापना कब किया गया था? देखिए एशियाई विश्व बैंक के बारे में आपसे पूछ लिया गया है, तो देखिए इसकी स्थापना जो हुआ था 19 दिसंबर 1966, आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। और वर्तमान में इसमें कुल सदस्य देशों की संख्या कितना है, 31 आपको ध्यान रखना है। और इसका मुख्यालय कहाँ है, तो मनीला, आप लोग ध्यान रखिएगा। कहाँ ध्यान रखिएगा, मनीला का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि मन-, मनीला में किसका मुख्यालय है, एशियाई विश्व बैंक का मुख्यालय है, ठीक है। आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न 171 नंबर है, निम्न में से आसियान के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? देखिए आसियान के सदस्य देशों की संख्या आपसे पूछ लिया गया है, तो आप लोग सबसे पहले यहाँ पर इस बात को आप लोग समझने का प्रयास कीजिए, आसियान है क्या, ठीक है, आसियान है क्या, अगर आप इसको समझ जाते हैं तो उम्मीद करते हैं आप आसानी से इस प्रश्न को समझ सकते हैं। देखिए आसियान का जो पूरा नाम होता है, देखिए दक्षिणी पूर्वी, ठीक है, दक्षिणी पूर्वी आप लोग ध्यान रखिएगा, दक्षिणी पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ, ठीक है, ध्यान रखिए इसकी स्थापना 8 अगस्त, हम बता देते हैं 8 अगस्त आप लोग ध्यान रखिएगा, 8 अगस्त 1900 कब हुआ था, 67 को हुआ था, आप इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर यहीं पर बात कर लिया जाए आसियान का केंद्रीय सचिवालय कहाँ है, तो जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। और कुल इसमें सदस्य देशों की संख्या कितना है, 10 है, कितना है, 10 है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो उम्मीद करते हैं इस प्रश्न का सही जवाब आप समझ पाए होंगे। और आप पहले अब इस ऑप्शन पे आ जाइए कि ऑप्शन क्या, देखिए सदस्य देशों की संख्या पूछा गया था, ऑप्शन नंबर आप लोग सी को ध्यान रखिएगा 10। 172 नंबर प्रश्न है, आसियान क्षेत्रीय संगठन है जो किस क्षेत्र से संबंधित है, किस क्षेत्र से संबंधित है आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो देखिए अगर क्षेत्र पूछ लिया गया है तो आप लोग ध्यान रखिएगा, जो आपका 172 नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन नंबर सी को, दक्षिणी पूर्वी एशिया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए 173 नंबर, निम्न में से सार्क का मुख्यालय कहाँ है? देखिए ऊपर ही हम बताए हुए हैं सार्क का जो आपका मुख्यालय है कहाँ है, तो ध्यान रखिएगा सार्क के लिए आपको क्या ध्यान रखना है, तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि आठ नंबर पर, सॉरी एक सौ तिहत्तर नंबर प्रश्न के लिए आपका जो सही जवाब काठमांडू जो कहाँ पड़ता है, नेपाल, आप लोग ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना कहाँ हुआ था, तो आपको क्या ध्यान रखना है, तो स्थापना के लिए आपको ध्यान रखना है, हमेशा ध्यान रखिएगा।
यानी कि ढाका बांग्लादेश में हुआ था। ठीक है, देखिए आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? देखिए सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। चलिए ध्यान रखिएगा आप लोग, इसका प्रथम जो शिखर सम्मेलन हुआ था, ध्यान रखिएगा ढाका, यानी कि बांग्लादेश की राजधानी कहाँ हुआ था? ढाका में हुआ था। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर एक सौ पचहत्तर नंबर, जी एट की स्थापना फ्रांस द्वारा कब किया गया? जी एट की स्थापना फ्रांस के द्वारा कब किया गया आप सभी को बताना है। देखिए 1975 में इसका स्थापना किया गया था। कब किया गया था? 1975, आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसमें जो सदस्य इसके देश है आप लोग ध्यान रखिएगा, कनाडा का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या? कनाडा ध्यान रखिएगा। वही आप लोग ध्यान रखना, यानी कि अमेरिका का नाम ध्यान रखना है, Britain, France, Germany, Japan, Italy एवं रूस का नाम आप लोगों को ध्यान रखना है, यानी कि जी एट के क्या है सदस्य है। देखिए आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। 1975 में किसका स्थापना हुआ था? तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि जी एट की स्थापना हुआ था। अगला प्रश्न है आपका, यानी कि निम्न में से अरब लीग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए अरब लीग के बारे में आपसे पूछा गया है तो ध्यान, ध्यान दीजिए, इसकी जो स्थापना हुआ था 22 मार्च, स्थापना से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है, 22 मार्च 1945 आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, 22 मार्च 1945 को इसका स्थापना यानी कि काहिरा, काहिरा में हुआ था और इसका मुख्यालय भी कहाँ है? काहिरा में ही है। आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। और वर्तमान में इसमें कुल सदस्य देशों की संख्या 22 है। और देखिए यहाँ पर पूछा क्या गया है कि कहाँ इसकी स्थापना हुआ था, तो ऑप्शन बी आप लोग ध्यान रखिएगा, काहिरा। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व रेड क्रॉस की स्थापना कब किया गया? विश्व रेड क्रॉस के बारे में आपसे पूछा गया है। देखिए 177 नंबर जब आप प्रश्न को पढ़िएगा तो विश्व रेड क्रॉस के बारे में जब आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा इसकी स्थापना अठारह में हुआ था। कब हुआ था? अठारह का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा। और यहीं पर आपको ध्यान रखना है कि इसकी जो, इसका जो मुख्यालय हो जाएगा, ठीक है, जेनेवा का, यानी कि स्विट्जरलैंड, यानी कि स्विट्जरलैंड जेनेवा आप लोग ध्यान रखिएगा इसका मुख्यालय है। यहाँ पर पूछा गया है स्थापना के बारे में, तो आप लोग ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे। यहीं पर आपसे पूछ लिया जाता है कि रेड क्रॉस की स्थापना किसने किया था, तो ध्यान रखिएगा ड्यूरेंट ने किया था। किसने किया था? ड्यूरेंट का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए प्रतिवर्ष रेड क्रॉस दिवस 8 मई को मनाया जाता है, यही भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, 8 मई आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 178 नंबर, रेड क्रॉस का उद्देश्य क्या है? देखिए इसका उद्देश्य आपसे अगर पूछ लिया गया है तो क्या है इसका उद्देश्य आपको बताना है। तो देखिए 178 नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, युद्ध ओ आपातकाल के समय चिकित्सा सहायता प्रदान करना इसका क्या है, उद्देश्य है। ऑप्शन डी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। एक सौ उनासी नंबर प्रश्न है, रेड क्रॉस को कितनी बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? देखिए नोबेल पुरस्कार से अगर बात किया जाए तो तीन बार किया जा चुका है, तीन बार इसे पुरस्कार पुरस्कृत किया जा चुका है। यानी कि पहली बार 1917 में किया गया था, उसके बाद ध्यान रखिएगा 1944 में इसको किया गया था और लास्ट बार उन्नीस में इसे तीन बार नोबेल से पुरस्कार दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी आप लोग इस प्रश्न का ध्यान रखिएगा सही जवाब। अगला प्रश्न है, ब्रिक्स शिखर का पहला सम्मेलन कब हुआ था? ब्रिक्स शिखर का पहला सम्मेलन आपसे पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा इसका जो पहला सम्मेलन आपसे पूछा गया है तो इस प्रश्न के लिए सही जवाब आपका क्या होगा? तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब आपके सामने हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 16 जून 2009 का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, 16 जून 2009 का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा। यह रूसी शहर एकेटरनिबर्ग में हुआ था। क्या हुआ था? एकेटरनिबर्ग का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे एक सौ इक्यासी नंबर पूछा गया है, साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का सदस्य कब बना? साउथ अफ्रीका ब्रिक्स का सदस्य कब बना आपसे प्रश्न पूछा गया है। ध्यान रखिएगा 15 अप्रैल 2010 में ब्राजीलिया में हुए जो दूसरा इसका शिखर सम्मेलन था उसी में साउथ अफ्रीका इसका सदस्य बना था। ठीक है, तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो ऑप्शन बी को आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि एक सौ इक्यासी नंबर प्रश्न के लिए जो आपका सही जवाब निकल करके सामने आएगा, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है एक सौ बिरासी नंबर, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भारत ने कितनी बार अध्यक्षता की है? भारत ने कुल कितनी बार अध्यक्षता की है आप सभी को बताना है। तो देखिए अगर बात कर लिया जाए भारत का, ध्यान रखिएगा भारत ने इसकी कुल अध्यक्षता जो किया है तीन बार किया था। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है एक सौ तिरासी नंबर, गुट निरपेक्ष देशों की सदस्य संख्या वर्तमान में कितनी है? देखिए वर्तमान में अगर आपसे पूछ लिया गया है तो ऑप्शन नंबर ए को ध्यान रखिएगा 120 है। ठीक है, और देखिए गुट निरपेक्ष देशों का जो पहला शिखर सम्मेलन हुआ था 1961, आप लोग ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है प्रश्न आपके एग्जाम में। ठीक है, कहाँ हुआ था? तो बेलग्रेड में हुआ था। कहाँ हुआ था? बेलग्रेड, आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगर यहीं पर पूछ लिया जाए इसका सचिवालय कहाँ है तो काठमांडू में है। कहाँ है? काठमांडू, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न एक सौ चौरासी नंबर है, राष्ट्रमंडल खेल पहली बार कहाँ आयोजित हुआ था? राष्ट्रमंडल खेल के बारे में आपसे प्रश्न पूछा गया है और आपको बताना है कि इसका पहली बार यानी कि खेल कहाँ हुआ था।
ध्यान रखिएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, हैमिल्टन यानी कि कनाडा, आप लोग ध्यान रखिएगा। यहीं पर ध्यान रखिएगा राष्ट्रमंडल खेल, राष्ट्रमंडल खेल की जो स्थापना है यानी कि कब हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 1926 का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। 1926 में इसकी स्थापना हुआ और इसका मुख्यालय कहाँ है, तो लंदन, आप लोग ध्यान रखिएगा। वर्तमान में सदस्य पूछा जाता है कि कुल कितने देश है, तो चौवन देश आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ पचासी नंबर है, भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में कब भाग लिया? देखिए भारत का अगर नाम आ जाए ना तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, भारत ने जो पहली बार भाग लेने का काम किया था, आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, 1934 लंदन राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने पहली बार भाग लिया था, ठीक है। और ध्यान रखिएगा 1934 से आज तक लगभग भारत ने पाँच सौ चौंसठ पदक जीत चुका है, ठीक है, पाँच सौ चौंसठ पदक जीत चुका है। चलिए अगला प्रश्न है आपका एक सौ छियासी नंबर, किस देश में सबसे ज़्यादा बार यानी कि पांच बार राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुए हैं? सबसे ज़्यादा बार आपसे अगर पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा, यानी कि सबसे ज़्यादा बार अगर आपसे पूछा गया है तो एक सौ छियासी के लिए सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है एक सौ सतासी नंबर, विश्व वन्य जीव संरक्षण संगठन का मुख्यालय कहाँ है? विश्व वन्य जीव संरक्षण संरक्षण आपसे पूछ लिया गया है तो ध्यान रखिएगा इसका जो आपका क्या पूछा गया है यानी कि मुख्यालय पूछा गया है। ध्यान रखिएगा एक सौ सतासी के लिए सही जवाब ग्लैंड में है, कहाँ है? ग्लैंड, आप लोग ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा इसकी स्थापना 29 अप्रैल, ठीक है, 29 अप्रैल 1961 में हुआ था, स्थापना भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा ग्लैंड। अगला प्रश्न है एक सौ अठासी नंबर, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देखिए इसका मुख्यालय आपसे पूछा गया है तो आप लोग ध्यान रखिएगा पेरिस यानी कि फ्रांस में है, पेरिस यानी कि फ्रांस, ऑप्शन नंबर बी होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अब वर्तमान में कुल देशों की संख्या कितना है तो 34 आप लोग ध्यान रखिएगा, कितना है 34 आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसका मतलब इस संगठन की स्थापना कब किया गया तो 1961 आप लोग ध्यान रखिएगा, 1900 कब ध्यान रखिएगा, 1961 आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न एक सौ नवासी नंबर है, निम्न में से 4 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 4 जनवरी को लुइस ब्रेल दिवस मनाया जाता है, 9 जनवरी को प्रवासी दिवस मनाया जाता है, विश्व हिंदी दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा 10 जनवरी को मनाया जाता है, और राष्ट्रीय युवा दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि 12 जनवरी को मनाया जाता है। 4 जनवरी पूछा गया है, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब।
एक सौ नब्बे नंबर प्रश्न है, पंद्रह जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए पंद्रह जनवरी को पूछा गया है, ऑप्शन सी आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि बालिका दिवस मनाया जाता है, ठीक है, यानी कि सॉरी थल सेना दिवस, थल सेना दिवस ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। पराक्रम दिवस तेईस जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, पराक्रम दिवस तेईस जनवरी को मनाया जाता है। गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी आप लोग ध्यान रखिएगा, और बालिका दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि जो आपका बालिका दिवस मनाया जाता है आपको क्या ध्यान रखना है, यानी कि चौबीस जनवरी, ठीक है। चलिए ये फरवरी माह के दिवस को देख लीजिए। एक सौ इक्यानवे नंबर, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए को ध्यान रखिएगा, अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। चार जनवरी, चार फरवरी क्या कौन सा दिवस? तो विश्व कैंसर दिवस ध्यान रखिएगा। चौबीस फरवरी भी आप लोग ध्यान रखिएगा, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस, ठीक है, केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है। यहाँ पर देखिए विज्ञान दिवस पूछा गया है, ऑप्शन ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। एक सौ बानवे नंबर प्रश्न है, निम्न में से आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? आठ मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है आप सभी को बताना है। तो देखिए आठ मार्च को अगर हम बात कर लें तो ध्यान रखिएगा आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑप्शन डी आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोग इस प्रश्न को ध्यान रखिएगा हमेशा के लिए, काफ़ी बार यह प्रश्न पूछा भी गया। यहीं पर आपसे पूछ लिया जाए विश्व, यहाँ पर जल होगा, विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? यह भी प्रश्न आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। बाईस मार्च आप लोग ध्यान रखिएगा, बाईस मार्च आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न को समझ जरूर पाए होंगे। और यहीं पर विश्व वानिकी दिवस का अगर बात कर लिया जाए, ठीक है, अगर विश्व वानिकी दिवस का बात किया जाए तो आप लोग ध्यान रखिएगा इक्कीस मार्च का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, देखिए एक सौ तिरानवे नंबर, राम मनोहर लोहिया जयंती कब मनाया जाता है? राम मनोहर लोहिया जी के बारे में आपसे पूछा गया है, तो देखिए राम मनोहर लोहिया जयंती तेईस मार्च आप लोग ध्यान रखिएगा, तेईस मार्च आप लोग ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न एक सौ चौरानवे नंबर, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? विश्व विरासत दिवस के बारे में आपसे पूछा गया है। देखिए विश्व विरासत दिवस का अगर बात कर लिया जाए तो ध्यान रखिएगा अठारह अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा, ठीक है। वही सत्रह अप्रैल का बात किया जाए तो विश्व हीमोफीलिया दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, सत्रह अप्रैल, अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग ध्यान रखिएगा। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न है आपका एक सौ पंचानवे नंबर, निम्न में से 31 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 31 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है आपको बताना है। देखिए जब मई में आप लोग चलिएगा तो मई में जो आपका इम्पोर्टेंट दिवस हो जाता है, ध्यान रखिएगा, अगर 31 मई का बात किया जाए तो विश्व तंबाकू रोधी दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। ठीक है, वही जैव विविधता दिवस का बात किया जाए, ठीक है, अगर जैव विविधता दिवस का बात किया जाए तो 22 मई आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, और विश्व यानी कि संग्रहालय ये दिवस का अगर बात किया जाए, यानी कि ऑप्शन सी को आप लोग अगर देखिएगा तो इसके लिए आप लोग ध्यान रखिएगा, यानी कि यह जो दिवस मनाया जाता है आप लोग ध्यान रखिएगा 18 मई। कब ध्यान रखिएगा? 18 मई आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है एक सौ छियानवे नंबर, निम्न में से 3 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 3 मई आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा 3 मई को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो आपके प्रश्न का सही जवाब विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ पा रहे होंगे कि हम क्या आपको बताना चाहते हैं। ठीक है, अगर विश्व प्रवासी पक्षी दिवस आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा 8 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 मई को मनाया जाता है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको यह प्रश्न समझ में आया होगा। और विश्व परिवार दिवस भी आपसे पूछा जाता है तो 15 मई आप इसके लिए ध्यान रखिएगा डेट। ठीक है, 15 मई को विश्व परिवार दिवस। ठीक है, चलिए प्रश्न पूछा है 30 मई को, सॉरी 3 मई को पूछा गया है तो 3 मई आप लोग ध्यान रखिएगा, 3 मई को विश्व प्रेस दिवस, ऑप्शन नंबर बी आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। एक सौ संतानवे नंबर प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? देखिए विश्व पर्यावरण दिवस का अगर बात किया जाए तो 5 जून काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हमेशा पूछा जाता है आपसे, ऑप्शन ए को आप लोग ध्यान रखिएगा। एक सौ अंठानवे नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से 11 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 11 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है तो विश्व जनसंख्या दिवस आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी आपके इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न को समझ पाए होंगे। ठीक है, यहीं पर अगर बात कर लिया जाए, ठीक है, भारतीय स्टेट बैंक दिवस यानी कि भारतीय स्टेट बैंक दिवस का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा एक जुलाई, एक जुलाई आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक, और इसकी स्थापना भी आप लोग ध्यान रखिएगा 1 जुलाई 1955 को भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हुआ था। ठीक है, चलिए एक सौ निन्यानवे नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए हथकरघा दिवस आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा आपके इस प्रश्न का सही जवाब। 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। वही अगर 29 अगस्त का बात किया जाए तो राष्ट्रीय खेल दिवस यानी कि ध्यानचंद के जन्मदिन पर मनाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है 200 नंबर, निम्न में से 14 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 14 सितंबर जब आपसे पूछा गया है तो 14 सितंबर को दो दिवस सेलिब्रेट किया जाता है, हिंदी दिवस भी और विश्व बंधुत्व एवं क्षमा याचना दिवस भी। लेकिन ऑप्शन में केवल विश्व हिंदी दिवस है, ऑप्शन बी आप लोग ध्यान रखिएगा, आपके इस प्रश्न का सही जवाब होगा। शिक्षक दिवस यानी कि अब 5 सितंबर को मनाया जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। विश्व पर्यावरण दिवस का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा विश्व जो आपका पर्यावरण दिवस है यह कब मनाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा आप लोग 5 जून आप लोग ध्यान रखिएगा, ऊपर हम बताए हुए हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग प्रश्न को समझ पाए होंगे। ठीक है, यहीं पर एक प्रश्न पूछा जाता है आपसे अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस के बारे में। देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, मैं चाहूँगा कि इस प्रश्न का सभी लोग जवाब कमेंट बॉक्स में हमें बताएं, लेकिन उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न का जवाब बता पाएंगे आराम से, क्योंकि आपको पता है कि ओजोन को लेकर के एक सम्मेलन भी हुआ है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ठीक है, तो आप लोग को केवल मैं दे रहा हूँ दिवस बताने के लिए, सभी को कमेंट में इस प्रश्न का जवाब बताना है। एक सौ दो नंबर, सॉरी, दो सौ एक नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? देखिए जब 201 नंबर प्रश्न को आप लोग देखिएगा तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का अगर बात किया जाए तो आपके इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा ऑप्शन ए 8 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, 8 सितंबर आप लोग ध्यान रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस कब मनाया जाता है? देखिए 102 नंबर प्रश्न को आप लोग पढ़, सॉरी, 202 नंबर प्रश्न को आप लोग पढ़ लीजिए और ध्यान दीजिए यह 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है एक सौ ती-, दो सौ तीन नंबर, निम्न में से 24 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 24 अक्टूबर को आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है 204 नंबर, इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि दिवस कब मनाया जाता है? तो इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि दिवस आपसे पूछा गया है तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर का डेट आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न 205 नंबर है, देखिए यहाँ पर निम्न में से 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिए 26 नवंबर का अगर बात किया गया है तो दो दिवस मनाया जाता है, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस भी और राष्ट्रीय विधि दिवस भी, यानी कि संविधान दिवस भी। आप ऑप्शन में देखिए कि क्या क्या दिया गया है, तो राष्ट्रीय विधि दिवस दिया गया है, आप लोग इसी प्रश्न को ध्यान रखिएगा, यही आपका जवाब होगा आपके इस प्रश्न का। ठीक है, विश्व बाल दिवस के बारे में अगर पूछ लिया जाए, ठीक है, विश्व बाल दिवस के बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ध्यान रखिएगा 14 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, 14 नवंबर को मनाया जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, यहाँ पर एक चीज देखिएगा, विश्व बाल दिवस पूछा गया ना, तो भारत में केवल मनाया जाता है 14 नवंबर को, लेकिन 20 नवंबर आप लोग ध्यान रखिएगा विश्व भर में मनाया जाता है बाल दिवस, ठीक है। तो चलिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस स्टैटिक जीके के जो सीरीज है आपका, जो ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी माननीय रोशन सर जारी किए हुए हैं नोट्स, इसमें तीन सौ उनतीस प्रश्न हैं, ठीक है। और हम लोगों ने दो सौ पाँच प्रश्न को कवर कर लिए इस सेशन पार्ट टू के माध्यम से। बाकी जो आपका एक सौ चौबीस प्रश्न बच गया है मैं कल आपको सॉल्व करा दूंगा। थोड़ा सा मेरा हेल्थ सही ना होने के कारण देखिए क्लास लेने में मैं असमर्थ था, लेकिन फिर भी अब बहुत लोगों का यह कमेंट था कि सर कंप्लीट करवा दीजिए, तो आपके एग्ज़ाम को देखते हुए हम सेशन को लेकर के आए। और देखिए आप लोग जितना भी हम करा रहे हैं ना, आप लोग एक बार सेशन को देख लीजिए, वीडियो देख लीजिए, उसके बाद जो नोट्स डाले हुए हैं उसको एक बार रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। देखिए सुनकर बहुत कुछ आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो कल के सेशन में हम लोग फिर मिलेंगे और दो सौ पाँच नंबर प्रश्न से आगे हम लोग प्रश्न कल सॉल्व कर लेंगे, यानी कि पूरा कंप्लीट कर लेंगे हम लोग, जितना ही जितना भी तीन सौ उनतीस प्रश्न आपके इस सेट में दिया गया है। और ध्यान रखिए आप लोग का कितना स्कोर आज के इस सेशन में हो पाया है, हमें ज़रूर आप लोग कमेंट में बताइएगा। और देखिए मैं जो आपको सेशन करा रहा हूँ, जो वीडियो के माध्यम से आपको हर चीज़ समझा रहा हूँ, एक बार वीडियो को आप लोग देख लीजिए, उसके बाद जो नोट्स टेलीग्राम पर दिया गया है उसे जा कर के एक बार पढ़िए या प्रिंट आउट निकलवा करके पढ़िए। देखिए कितना जल्द आपको हर चीज़ याद हो जाएगा बोल करके पढ़ने से। देखिए क्लास में जो पढ़ाया जाता है ना वह हमेशा याद रहता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए सेशन को समाप्त करते हैं। सेशन समाप्त करने से पहले आपको सेशन अच्छा लगा हो तो ज़रूर अपना एक लाइक हमें ज़रूर कर दीजिएगा, यानी कि इस सेशन को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और देखिए आप चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि जो भी बिहार_पुलिस का नोट्स है, टेस्ट सीरीज है, ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी माननीय रोशन आनंद सर का, आप फ्री में सॉल्व करना चाहते हैं तो ज़रूर इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए कल के सेशन में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।